नमस्कार दोस्तों, गवर्नमेंट कर्मचारी, old pension system, new pension system. अगर आप गवर्नमेंट कर्मचारी हैं तो सुनना ही सुनना, लेकिन अगर नहीं भी हैं तो भी ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, because वो जेब से पैसा आप ही के निकलना है, ठीक है। तो ये सबके लिए इम्पोर्टेंट है, ध्यान से सुनो। ये मुद्दा बहुत बड़ा बनने वाला है आने वाले टाइम में, तो इसकी शुरू में थोड़ी सी एक बेसिक्स करके मैं बत, बताना चाहूँगा। गवर्नमेंट कर्मचारियों को 2004 में सेंट्रल गवर्नमेंट के जो हैं और स्टेट गवर्नमेंटों का भी बाद में आ गया था, कईयों का 2005 में शुरू में आया है, सबका अलग अलग आया है, पर उसके बाद पेंशन नहीं मिलती ओल्ड स्टाइल में। अब आपको कंट्रीब्यूशन करना पड़ता है, जिसको न्यू पेंशन सिस्टम बोलते हैं। न्यू पेंशन सिस्टम में एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है और एम्प्लॉयर भी करता है, और वो आपका पैसा डलता है, आपको सारी उसकी जानकारी है। अब मैं इसमें नहीं घुसूँगा कि कौन सा अच्छा बुरा है, अच्छा बुरा क्या है, कोई चॉइस थोड़ा ना है, जिसको जो मिल रहा है उसको ही मिल रहा है। ऑफकोर्स ग्राउंड पे ये समझा और समझाया जा रहा है पॉलिटिकल पार्टी स्पेशली अपोजिशन वाली जो है आजकल, कि भाई ये ओपीएस ओपीएस में जाएंगे और कर्मचारी भी बड़े खुश हैं, क्योंकि ऑफकोर्स उनको लगता है कि भाई हमें पैसा मिलेगा। अब ओल्ड पेंशन सिस्टम में जब आप रिटायर होते हैं तो मोटा पैसा मिलता है आपको, पेंशन तो मिलती मिलती है, कम्यूटेशन मिलता है। जो ग्रुप ए के अधिकारी हैं उन्हें तो कम्यूटेशन पचास साठ लाख तक भी मिल जाती है, ठीक है। तो डिपेंडिंग ऑन their तनख्वाह, अगर तनख्वाह किसी की लास्ट बेसिक ड्रॉन सैलरी दो लाख है तो पेंशन उसकी लाख बन गई, लाख में से पचास हज़ार उसकी कम्यूट होती है एक फार्मूले के हिसाब से, जो एट पॉइंट सबसे मल्टीप्लाई करता है डिपेंडिंग ऑन your age, ठीक है। एंड बाकी पचास हज़ार बेसिक पेंशन बन जाती बन जाती है, उस पर फिर एक लाख पे डीए मिलता है। तो यानी आप ये देख लो पेंशन कितनी ज़्यादा है। कुछ सरकारी कर्मचारी हैं आप लोगों को, एंड मैं बहुत बड़े लेवल पे नहीं, नॉर्मल सरकारी कर्मचारियों की बात कर रहा हूँ जो नॉर्मल लेवल पे रिटायर हुए हैं, पेंशन डेढ़ डेढ़ लाख रुपया है। ये बिल अब गवर्नमेंट नहीं ज़्यादा दे सकती, इसलिए उस टाइम पे ही आ गया था ये। एंड इसको दोबारा ओल्ड पेंशन में जाने में इंडिया बैंकरप्ट हो सकता है, एज ए कंट्री हम बैंकरप्ट हो सकते हैं, स्टेट्स जहाँ जहाँ डा, डाला जाएगा बैंकरप्ट हो गया और ये मुद्दा बनेगा। बहुत ख़राब चीज़ है जो आम आदमी है, जो सरकारी नौकरी, अब जो सरकारी नौकरी वाला है वो तो कहेगा it is something like आपको रिजर्वेशन मिल रहा है तो आप क्यों कहोगे बुरा है, और जिसको नहीं मिल रहा वो कहेगा बुरा, it is as simple as that. लेकिन रिजर्वेशन में तो कम से कम ये होता है ना कि भाई यहाँ नौकरियाँ सरकारी, इसको रिजर्वेशन मिल गया, ये चला गया, फ़ायदा हो गया, इसको नहीं मिला तो ये रो गया, इसने कुछ और कर लिया, इसकी जेब से तो कुछ नहीं निकला। मतलब आपको नौकरी नहीं लगी सरकारी तो आपकी जेब से तो कुछ नहीं निकला। यहाँ तो ये टैक्स जेब से जाएगा दूसरे लोगों के। तो इसमें अब सरकारी कर्मचारी जो छोटे स्टेट्स हैं जैसे हिमाचल प्रदेश और बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ वो सिस्टम को मतलब वो जिता सकते हैं, और वो आपने देखा इलेक्शंस के अंदर जो जिस तरह होता है, ठीक है। तो nps का जो सिस्टम है उसमें क्या है, लायबिलिटी गवर्नमेंट की एक बार में कम बनती है। रिटायरमेंट में कोई मोटा पैसा नहीं देते, कम्यूटेशन का कोई सिस्टम नहीं है, आप ही का पैसा मार्केट्स में डला है, थोड़ा उन, उनने उतना इक्विवेलेंट कंट्रीब्यूट किया है और उसमें एक एनुइटी प्लान लगा देते हैं। एनुइटी I am sure आप लोग समझते होंगे मेरे सब्सक्राइबर्स की एनुइटी प्लान क्या है, और वो पैसा उसी के हिसाब से आपको दिया जाता है। तो it is a good thing, but ये जो यहाँ जैसा स्वाद आ रहा था लोगों को साइकोलॉजी, ये वाला नहीं है। पर आपको देखना है इंडिया में लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत बढ़ चुकी है, बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अब पहले अग्निवीर स्कीम जो आई है जैसे, तो अब क्योंकि एफ वाला फौज वाला वर्ड बोलते तो घबराहट बहुत हो जाती है लोगों को, अग्निवीर अच्छा है बुरा है, बड़ा हल्ला मचा। पंद्रह साल सत्रह साल नौकरी करके भी एक इंसान अब वो बोल देंगे कि अरे जवान की तो लाइफ ही नहीं है, जो लाइफ की कोई वो कीमत नहीं है, अमूल्य होती है। हाँ बिल्कुल होती है। जिस भी जवान का जो भी कुछ हो, मैं कह रहा हूँ पाँच दस बीस पचास सौ करोड़ दे दो, जो भी जवान हमारा, जो भी देश का बच्चा देश की भारत माता के लिए शहीद होता है, मैं कह रहा हूँ सौ करोड़ रुपया दो उसको। लेकिन अगर सबको इस तरह पेंशन के हिसाब से जो कैलकुलेशन थी देने लगते तो पैंतीस में जो रिटायर हो रहा है और नाइन्टी फाइव तक जी रहा है तो साठ साल तक पेंशन जाती। तो गवर्नमेंट ने किया, अच्छा किया बुरा किया, हम मैं बहुत ज़्यादा कमेंट कर लूँगा, मैं क्यों कोड़े खाऊँ, मैं मैसेंजर हूँ। वो कर दिया गवर्नमेंट ने। अग्निवीर आ गई है, अग्निवीर में चार में से एक आदमी सेलेक्ट होगा। अब वो गवर्नमेंट ने जब वहाँ नहीं छोड़ा, वहाँ नहीं छोड़ा, जो कि बिल्कुल इमोशनल इशू है, बहुत इमोशनल इशू है, और मैं भी मानता हूँ है और होना भी चाहिए, ठीक है। फौज का is a emotional issue because फौज इज़ इमोशंस ओनली, ठीक है। देश की रक्षा कर रहे हैं अपनी जान डाल के, कोई और काम में नहीं करते आप, किसी और काम में ऐसा काम नहीं है कि आपकी जान जोखिम में और देश की रक्षा हो रही है, ऐसा कोई और कोई काम ही नहीं है, ठीक है। तो बहुत पायस काम है, उस पर मैं बहुत ज़्यादा तर्क जाके चिंता नहीं करूँगा। मैं यहाँ फिर पकड़ूंगा इस बात को कि जो बाकी नौकरियाँ हैं, स्टेट गवर्नमेंट की नौकरियाँ हैं, क्लर्क की नौकरी है, नॉर्मल पीएन चपड़ासी की नौकरी है, नॉर्मल इतने सारे लोग हैं, तो अब गवर्नमेंट भाई nps में ही रखेगी, ओपीएस वाला आना नहीं है, आया तो बैंकरप्ट हो गया आप सारे के सारे, देश होगा ही होगा। मैथ पे कर लो, यहाँ वो एक्सेल का कैलकुलेशन चलेगा जो वारिकू जी करते हैं, करके देख लो और उसको रन कर दो डेटा को दस बीस तीस साल, कुछ नहीं बचेगा देश का, सारा देश कमाएगा सिर्फ इन सरकारी उसके लिए। क्योंकि लाइफ पहले क्या होता था, retirement age used to be 58, 56 and life expectancy used to be 56, 58. I am talking of 30, 40 years back. वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी 60 हुई, 62 हुई, 65 हुई, 68 हुई, 70, 73, 72 के पास चल रही है अभी अगर सेंसस हो तो, ठीक है। तो भाई वो बढ़ती जाएगी। जो आज का लड़का बाईस तीस पच्चीस साल का लग रहा है नौकरी या लड़की जो लग रही है, भाई उसने तो नब्बे साल जीना है, तो वो बहुत बड़ा चीज़ हो जाती है। और पेंशन में क्या होता है, सर्वाइविंग स्पाउस के तक भी मिलती है। हस्बैंड चला गया नौकरी करने वाला तो स्पाउस को मिलती है। अब स्पाउस अगर महिला है और उम्र में चार पाँच छः साल छोटी है, और महिलाएं वैसे भी चार पाँच छः साल ज़्यादा जीती हैं और जीना भी चाहिए, मैं कौन होता हूँ उनको जल्दी करने वाला, ठीक है, तो वो भी और उतना लंबा हो जाता है। तो भाई ये हो नहीं सकता। और ऊपर से क्या है, ये अगर चीज़ आई तो सरकारी कर्मचारियों के लिए बहुत नफरत जागेगी आम आदमी में। आप इतने वो हो, नौकरी करने में कोई सुख आएगा ही नहीं तुम्हारे काम, क्योंकि इम्प्रेशन अभी जो है सरकारी कर्मचारी का, जो मैं मानता हूँ कि गलत इम्प्रेशन है। गलत इम्प्रेशन क्या है कि काम नहीं करते, दूसरा इम्प्रेशन क्या है, घूस बहुत खाते हैं, तीसरा क्या है, न्यूसेंस करते हैं अपनी पावर की। ये इम्प्रेशंस हैं सरकारी कर्मचारियों के, नहीं है तो आप मुझे बता दो, समाज में हैं। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि ऐसे लोग हैं नहीं, लेकिन इतने करोड़ सरकारी कर्मचारी में से ये परसेंटेज बहुत लो है अगर आप करो, पर परसेप्शन बहुत ज़्यादा है। जैसे सेक्शन 498 के जो केस होते हैं शादी के अंदर, वो लड़कियां डालती हैं, लेकिन क्वांटिटी में इतने ज़्यादा नहीं है कि सारी लड़कियों को ऐसा बोला जाए, बहुत कम है, बट वो डालने का एक फैशन, वो एक माइंड में फैशन है। आपको सिंपल सा बताना है समाज को, भाई सुनो, तुम्हें इतने ही सरकारी कर्मचारी गंदे लगते हैं, भ्रष्ट लगते हैं, सब बेकार लगते हैं मान लो, तो फिर तुम अपनी बहनों और बेटियों की शादी क्यों करते हो इनके साथ? मत करो ना भाई। ऐसे इंसान के साथ क्यों शादी करनी चाहिए जो एकदम मॉरली करप्ट है, पैसे काम नहीं करता, निखट्टा है, अकल नहीं है और निकम्मा है और मतलब देश के लिए भी काम नहीं कर रहा, और ऐसा क्यों कर रहे हो फिर शादी? शादी करने में तो बड़ा अच्छा लगता है भाई साहब, सरकारी चाहिए। अभी मेरे को मैं मेरे मैं मेरे को इतना शौक लगा, भी मैं कंसल्टेशन दे रहा था थोड़े दिन पहले, एक किसी चीज़ पे थी, तो लड़का वॉज शादी नहीं हो रही, उसको इशू आ रहा है, आईआईटी का है, एक करोड़ की तनख्वाह है, यूपी का है, वेस्टर्न यूपी का है, वेस्टर्न यूपी का एग्जैक्टली अब डिस्ट्रिक्ट भी आप ये देख लो, मुजफ्फरनगर, मुरादाबाद और ये ये इसके बीच में एग्जैक्ट नाम नहीं बता रहा मैं, नहीं तो फिर ज़्यादा हो जाएगा। वो कह रहा है कि वो अपोजिट जो पार्टी है, लड़की के पिताजी कहते हैं इसकी तो कच्ची नौकरी है, सरकारी नौकरी नहीं है। भाई साहब एक करोड़ का पैकेज, आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी भी बहुत खुले हुए हैं आपको पता है, आईआईटी मुंबई, आईआईटी बॉम्बे का लड़का, कंप्यूटर इंजीनियर, मतलब सब it is like the best. अगर आपका सिलेक्शन हो तो आप यही ऑप्ट करो जो आईआईटी में जो टॉप वाला ले, वो वाला लड़के की बात कर रहा हूँ। तो ये एक साइकोलॉजी है बहुत ज़्यादा, इसको तोड़ना पड़ेगा, हम सबको तोड़ना पड़ेगा इसको।
आप लोग जितने आम आदमी हैं जो नहीं हैं वो इस चीज़ पे अब अपनी आवाज़ को सोशल मीडिया इस वीडियो के माध्यम से, कमेंट सेक्शन के माध्यम से, ट्वीट पे अपना भेज के, फॉरवर्ड व्हाट्सएप पे, अभी सारे उसकी चर्चा करने की ज़रूरत नहीं जो आप लोग करते रहते हैं। वो एक बुज़ुर्ग एक चीज़ मिल चुकी है वो, ठीक है, उसको डी से हिंदी में स्टार्ट होता है उसका और आर से इंग्लिश में स्टार्ट होता है वर्ड, ठीक है, आर से क्या वर्ड है वो लिख लो, हिंदी में डी से और इंग्लिश में आर से, उसी पे चर्चा करते रहते हो। अरे भैया ये वाली चर्चा कर लो, ये आपकी जनरेशन्स को परेशान कर देगी। एंड इसमें जैसे पॉलिटिशियन अब रिजर्वेशन एक बार आ गई उसको कुछ कर नहीं सकता ना, कितने बड़े प्रधानमंत्री आ जाएं, कुछ मर्जी आ जाएं, आर्टिकल 370 वो कौन से वाले अपने ये सारे पुराने इश्यूज जो चल रहे थे सब है वो कश्मीर वाला और वो सब सब वो सारे सेट हो सकते हैं, पर ये नहीं सेट हो सकता, ये कोई नहीं करने वाला, जो करेगा मरेगा, सबको पता है, ठीक है। तो ये ओपीएस वाला भी इसी तरह का पंडोरास बॉक्स खुल रहा है, ऐसा ही खुल रहा है। तो उसको सिंस वो इफेक्ट कर रहा है, क्योंकि वो आपको बता रहा हूँ किस किस स्टेट्स में स्विंग कर सकता है इलेक्शंस। मैं स्टेट्स के नाम भी बता देता हूँ जो ज़्यादा इफेक्टेड हैं उसमें। गुजरात में नहीं है ये मुद्दा ओपीएस nps का, ठीक है, नहीं रहेगा। मुद्दा है हिमाचल में, मुद्दा हरियाणा में, कुछ हद तक पंजाब में, क्योंकि यहाँ गवर्नमेंट सर्विस में लोग बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। उत्तराखंड जो थोड़े छोटे स्टेट्स हैं, क्योंकि वो पॉपुलेशन जो सरकारी कर्मचारियों की है, क्योंकि सरकारी कर्मचारी अकेला नहीं होता, उसका साथ परिवार होता है, चार जनों का इमीडिएट और पापा मम्मी और चाचा ताऊ और वो मिला लें तो दस पंद्रह बीस लोगों का हो सकता है। और हर एक में कोई ना कोई परिवार का लड़का गया हुआ है, रिटायर हो रखा है, होने वाला है, ये होने वाला है, तो वो उतना वोट बैंक हो जाता है। तो वो वोट बैंक परसेंटेज फॉर्म में छोटे स्टेट्स में चार से पाँच परसेंट हो सकता है, और चार से पाँच परसेंट में क्लोजली फॉट इलेक्शन में दो लोगों के बीच में आपको पता है कि रिजल्ट आ जाता है। तो ये ये चीज़ को बाकी जो लोग हैं 95% अब उनको जागना है कि भाई ये चीज़ को अब जो सरकारी आदमी होगा ही होगा तो कहेगा तू गलत है देश के लिए। जब आप घुसे थे तब nps था ना, अब ओपीएस की क्या ज़रूरत है। अब जो 2003 में जब आया, चार में आया, भर्ती हुई, सुप्रीम कोर्ट में गए, वो केस जीत गए कि भाई हमारी भर्ती लेट हुई पर नोटिफिकेशन पहले था, जब मैंने एग्ज़ाम लिखा था तब तो Old Pension Scheme थी, इसीलिए तो मैं आया था, अब तुमने चेंज कर दी। तो वो कुछ लोग वो फिट हो गए, वो जैसे शटर बंद होता है और लास्ट में कोई निकल जाए ना, तो वो उनके लिए ठीक है। पर भाई तुम 2005 में, 6 में, 7 में, 8 में, 2023 में आ रहे हो, अब तुम्हें तो पता है ना nps है, और नहीं तुम्हें nps पसंद तो मत आओ, जाओ कॉर्पोरेट में। तो तुम्हें अब कहाँ का रोना। अब ये मुझे एक चीज़ समझ नहीं आ रही कि अगर ये ओपीएस इम्प्लीमेंट करेंगे तो ये अठारह साल सत्रह साल से जो ये पैसा कटा है दस दस परसेंट और वो जमा करा है, उसका क्या हिसाब किताब होगा? <laughs> दो दोनों तरफ, और जो गवर्नमेंट ने दिया है और वो दिया है उसको कैसे अब ऐसे थोड़ा है कि आके कुछ भी कर लेंगे, रायता फैल जाएगा भयंकर तरीके का।
इकोनॉमिकली। और जेब से तो किसी ने देना नहीं है, कोई भी आके वादे कर दो, आप ही लोगों के जेब से पैसा निकलेगा। अरे अभी तो बिजली, सड़क, पानी यही चल रहा है भाई साहब, यही ठीक नहीं हो लिया। उसके बाद फिर पता नहीं आगे कितनी एम्प्लॉयमेंट और कितनी ज़्यादा इश्यूज़ हैं। ये जिस इंसान ने साठ साल नौकरी कर ली गवर्नमेंट की, भाई बहुत तेरा काम हो गया। पहले मिलती थी, ठीक है, वेरी गुड, मिलनी चाहिए थी, मिली जिनको, पर अब जब नहीं मिल रही तो अब उसको दोबारा मिल जाएगी। ये इस तरह करके तो यार फिर तो मतलब तुम वोट दे के, पैसे दे के ही वोट खरीद लो ना सीधे, बजाय पेंशन पुंशन खेलने के। बोलो हम जीतेंगे तो दस हज़ार रुपये सबको मिलेंगे, कोई बोल दे पाँच हज़ार, बोली लगा लो, और वो वो जो इंसान है वो फिर बोली लगा लेंगे इस तरह की, तो फिर तो मतलब कोई एंड he नहीं है। आपको पता है पैसा आप ही की जेब से निकलना है। पर it is, वो बोलेंगे तो फॉरवर्ड लगेगा, इसलिए बोल नहीं रहे, बट ये ऐसे ही तो है। अब वो हरियाणा में हरियाणा में कुछ नई स्कीम निकल रही है कि अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो आपको पेंशन मिलेगी। बताओ यार, फोर्टी फाइव टू सिक्सटी सबसे वोट, आपने शादी नहीं करी, आप देखो विडो है कोई तो तो समझ में चलो आता है भाई सरकार आर्थिक मदद करना चाहती है, करनी चाहिए, ठीक है। साठ साल के बाद सरकार वैसी दे रही है बुढ़ापा पेंशन, सभी को दे रही है, ठीक है। पर यार आपने शादी नहीं करी, आप निकम्मे इंसान थे, आपने ना नौकरी लगी आपसे, आप नशेड़ी गंजेड़ी टाइप बंदे थे और आपको कुछ नहीं किया। अब आप पैंतालीस साल के हो गए, अब आपको सरकार को दिखाना है प्रूफ कि मैं एक लाख अस्सी हज़ार रुपये साल के नहीं कमाता, तो सरकार आपको पेंशन देनी शुरू कर देगी। वाह यार, ये कोई एंड नहीं है, ये कोई पार्टी स्पेसिफिक नहीं है, ये सबके लिए ही है। ये ये रायता सारी एक जैसी ही हैं पार्टियां, सत्यानाशी सारी की सारी। क्योंकि यहाँ के कुछ बनाओ ना, तू भक्त है, तू लिबरांडू है, तू आपतड़ है, ये ये लोगों की आदत हो रखी है। भैया कोई कुछ नहीं है, सारे बावड़ी बूच भी डिक्लेयर किए जा सकते हैं, ये सारे सारे या इनसे भयभीत रहें। ए, ए अगर एक को वोट देनी है तो उसको, जिसको वोट देनी है उसको गाली नहीं दे सकते, उसको उस जिसको मैं तो कह रहा हूँ जिसको वोट देते हो उसको ज़्यादा गाली दो, कि जिसको नहीं दी उसको क्यों दे रहे हो, उसको तो वोट दी नहीं ना तुमने भाई, वो तो अच्छा था ही नहीं, वो तो बेकार था। अब उस उसको बेकार था तो तुमने वोट नहीं दी। अब जो आपकी पत्नी है वो आप ही पे चिल्लाती है ना, वो पड़ोसी पे जाके नहीं चिल्लाती क्योंकि ब्याह तेरे, तेरे साथ हुआ है। <laughs> ठीक है, हम मैरिटल काउंसलर तो ये वाले एग्जाम्पल देने पड़ते हैं। Your wife shouts at you because she is married you ना, she has all the right to shout at you because she is associated with you. पड़ोसी पे तो नहीं चिल्लाती वो। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज को साथ आप ऐसा व्यवहार क्यों नहीं करते कि जिस पार्टी को आप फॉलो कर रहे हो, जिसको आप वोट देने वाले हो, बाकियों को तो आप देने ही नहीं वाले, तो जिस पार्टी को आप वोट देने वाले हो उसको जाके आप क्यों नहीं मुंह खोल के बोलते, कोई से भी हो कि मैं आप शब्द तो नहीं बोलूँगा बट फुप्पे मैं तेरे को वोट देना तो ये हरकतें करेगा तो फिर मैं उसको दे दूंगा नफरत से, उसको मैं देना नहीं चाहता।
देना तेरे को चाहता हूँ, पर तू भी हरकतें ऐसी कर रहा है, अब चॉइस क्या करें? कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स पे ये क्लैरिटी वाले वीडियो मेरे को लगता है ज़रूरत है। सच बताऊँ तो बहुत बोलने में वैसा भी लगता है कि यार कहाँ पचड़े में फंसना, बट भाई अंदर से कई बार कंट्रोल ही नहीं होता, क्योंकि क्लैरिटी है, क्लैरिटी देनी है, तो वो अंदर ये चीज़ की तो क्लैरिटी सबसे बड़-, बड़ी चाहिए। तो प्लीज़ आप लोग बताना वीडियो कैसा लगा, शेयर करना, लाइक करना। Thank you very much.